स्वागत है दोस्तों Excellent Classes में। Excellent Classes की तरफ से मैं हरिओम गुप्ता आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज है 2 सितंबर और सुबह का सात बज चुका है। जैसे कि अब प्रतिदिन सुबह सात बजे मैं आपको Current Affairs का वीडियो प्रोवाइड कराता हूं। तो आइए चलते हैं हमारे Current Affairs के वीडियो पर। तो जैसे सुबह सात बजे हमारा Current Affairs, सुबह ग्यारह बजे Delhi police target live test और शाम को आठ बजे UP Lokpal target live test हम कंडक्ट कराते हैं यहाँ पर। तो इन सभी एग्जाम्स के नोटिफिकेशंस पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आपको इस समय नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। ये रहा हमारा स्क्रीन पर प्रश्न नंबर एक। वर्ष 2020 और 21 की पहली तिमाही में जीडीपी में कितनी परसेंट की गिरावट आई है? तो इसका राइट आंसर है 23.9%। आइए मैं आपको डिटेल्स में बता दूं। जीडीपी का फुल फॉर्म होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, इसको हिंदी में कहते हैं सकल घरेलू उत्पाद। अब बेसिकली जीडीपी है क्या? तो यह देश के आर्थिक हेल्थ के बारे में बताता है। भारत में जीडीपी का आंकड़ा राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय जारी करता है और वर्तमान में भारत की जीडीपी विश्व में सबसे तेजी से गिरी है, सबसे ज़्यादा गिरावट भारत में आई है। और अगर पूछी जाए वैल्यू कितनी है तो 23.9। आज तक इतनी बड़ी गिरावट भारत की जीडीपी में कभी नहीं आई। और अगर बात की जाए, यह नंबर अभी प्रोविजनल है, अभी यह रिवाइज भी हो सकता है। तो ये तो हमारा राइट आंसर हो गया 23.9। ये रहा स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर टू। प्रणब मुखर्जी का निधन 31 अगस्त 2020 को हो गया। वह कब से कब तक राष्ट्रपति रह चुके थे? तो यह क्वेश्चन मोस्टली आज क्वेश्चन हो सकता है क्योंकि प्रणब मुखर्जी से रिलेटेड क्वेश्चन जरूर आएगा आने वाले एग्जाम्स में। तो आइए मैं सब कुछ बता देता हूं प्रणब मुखर्जी के बारे में। यह भारत के पूर्व राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर चुके हैं। यह 2012 से लेकर 2017 तक भारत के राष्ट्रपति थे और हाल में ही 31 अगस्त 2020 को उनका निधन हो गया। वह चौरासी वर्ष के थे। पिछले 10 अगस्त को दिल्ली के army research and referral hospital में उन्हें भर्ती कराया गया। इसी दिन ब्रेन क्लॉटिंग हटाने के लिए इमरजेंसी सर्जरी की गई और उन्हें खुद कोरोना पॉजिटिव होने की बात भी कही थी। तो इस तरह से 2012 से 2017 तक भारत के राष्ट्रपति के रूप में वह कार्य कर चुके थे। ये रहा हमारा question number three. FIDE online chess olympiad 2020 में पहली बार भारत चैंपियन बना, सह विजेता का नाम बताइए। भारत फिडे में पहली बार चेस का ओलंपियाड 2020 में सह विजेता बना है। तो यह उसने किसके साथ शेयर किया है? यह हमने कल भी डिस्कस किया था, कल के वीडियो में हमने अब डिटेल्स में बताया था कि ऐसा क्यों हुआ है और भारत किसके साथ विजेता बना है। तो यह हमारा आज का लकी क्वेश्चन नंबर वन। इसका राइट आंसर आपको लकी क्वेश्चन वन उसके आगे आंसर करके देना है।
ये रहा question number four, FIDE online chess olympiad 2020 किस वजह से भारत और रसिया को संयुक्त विजेता घोषित करना पड़ा? तो आपको मैंने यह रीज़न बताया था। यह हमारा आज का लकी क्वेश्चन नंबर टू। इसके बारे में डिटेल्स में बता दूं कि बेसिकली हुआ क्या था कि जो फिडे का जो ऑनलाइन चेस ओलंपियाड इस बार वर्ल्ड में पहली बार ऐसा हुआ है, अभी तक कभी भी चेस का ओलंपियाड ऑनलाइन नहीं हुआ। ऐसा क्यों करना पड़ा? कोरोना महामारी के कारण। अब चूंकि यह ओलंपियाड का मैच था तो पूरा वर्ल्ड देखता है, जिसके कारण एक प्रॉब्लम आ गई और उस प्रॉब्लम को आपको कमेंट सेक्शन में राइट आंसर देना है। आज हमारे विजेताओं की लिस्ट आएगी, तो आज आप लकी क्वेश्चन का राइट आंसर जरूर दे दीजिए। यह है आज का हमारा lucky question number two. Question number five है हमारा, माइंड स्पोर्ट ओलंपियाड के मेंटल कैलकुलेशन वर्ल्ड कप में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक जीतने वाले युवक का नाम क्या है? तो डियर एस्पायरेंट, यह क्वेश्चन हमारा है माइंड स्पोर्ट ओलंपियाड, अर्थात ऐसे गेम जो मेंटल लेवल पर खेले जाते हैं, जैसे कि चेस हो गया, और भी बहुत से गेम हैं जो मेंटल कैलकुलेशन पर आधारित होते हैं। और भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक जीतने वाले युवक का नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर है Neelkanth Bhanu Prakash. Option number A यहाँ पर सही है। आज के वीडियो के बारे में बता दूं कि आज हमारे लकी विनर्स की लिस्ट आएगी और हम उन सभी लोगों को यहाँ पर लकी विनर बनाएंगे जो आज की वीडियो में करेक्ट आंसर देंगे और पिछले दिनों में भी उन्होंने करेक्ट आंसर दिए हैं। और यदि आपने पिछले दिनों की वीडियो में करेक्ट आंसर नहीं दे पाए हैं तो आज भी आप उस वीडियो को देखकर करेक्ट आंसर दे सकते हैं। यह रहा हमारी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर सिक्स, नीति आयोग द्वारा जारी निर्यात तत्परता सूचकांक एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स 2020 में किस राज्य को ओवरऑल कैटेगरी में पहले स्थान पर रखा गया है? तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स है वह नीति आयोग जारी करता है और यहाँ पर नीति आयोग ने यह लिस्ट हाल में ही जारी की है। और डियर एस्पायरेंट, इसके बारे में बता दूं कि जो एक्सपोर्ट्स होते हैं वह किसी न किसी बंदरगाह के थ्रू होते हैं, तो ऐसे स्टेट जो एक्सपोर्ट के लिए अपनी प्रिपरेशन सबसे अच्छी रखते हैं उस राज्य को ओवरऑल कैटेगरी में पहले स्थान पर रखा जाता है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर है Gujarat, option number B Gujarat. अब आपको मैं गुजरात के बारे में बता दूं कि यहाँ के जो वर्तमान मुख्यमंत्री हैं वह है विजय भाई रूपानी। और अगर यहाँ की बात करें पूर्व मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री हमारी आनंदीबेन पटेल जो हाल में ही मध्य प्रदेश की राज्यपाल के रूप में नियुक्त की गई हैं। यहाँ पर मध्य प्रदेश के पूर्व राज्यपाल लालजी टंडन के निधन होने के बाद आनंदीबेन पटेल को वहाँ का चार्ज दिया गया। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी गुजरात।
यह रहा क्वेश्चन नंबर सेवन, किस देश ने अपने नागरिकों को भारत ना जाने की सलाह दी है? साथ ही भारत को सीरिया, पाकिस्तान, यमन जैसे आतंकी देशों के समान तुलना करते हुए लेवल फोर में रखा है। तो यह भारत की अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक तरह से अवहेलना है कि भारत ना जाने की सलाह है। वहाँ तक वहाँ वह देश अपने नागरिकों को यह गुजारिश कर रहा है कि कोई भी भारत ना जाए। ऐसा बेसिकली उसने कोरोना महामारी के कारण किया है। और इसका राइट आंसर है यूनाइटेड स्टेट, यूएसए। यहाँ पर हाल में ही ट्रंप ने यह अनुरोध किया है अपने देशवासियों से कि कोई भी उनका नागरिक भारत ना जाए। साथ ही भारत को सीरिया, पाकिस्तान, यमन जैसे आतंकी और अशांत देशों से भारत की तुलना की है और भारत को लेवल फोर में रखा है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी है हमारा यूएसए। आते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर। यह है आज का हमारा नेक्स्ट लकी क्वेश्चन। प्रदेश को संविधान की छठी सूची के अधीन लाने से संबंधित प्रस्ताव किस राज्य की विधानसभा में पारित किया गया है? तो डियर एस्पायरेंट, जैसे कि हम जानते हैं कि जो छठी अनुसूची है वह किसी भी राज्य को विशेष दर्जा दिलाती है। तो वर्तमान में किस राज्य की विधानसभा ने उसे छठी अनुसूची में जारी करने के लिए एक हाल में ही विधेयक पारित किया है? तो यहाँ पर आपको राइट आंसर कमेंट सेक्शन में देना है। और इसके बारे में आपको बता दूँ कि यह स्टेट हमारा नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है। This is the hint for you your correct answer. ये रहा आज का क्वेश्चन नंबर नाइन। हॉलीवुड के सुपरस्टार फिल्म ब्लैक पैंथर के अभिनेता चैडविक बॉसमैन का उनतीस अगस्त को किस बीमारी के कारण निधन हो गया है? तो यह हाल में ही इस सुपरहिट फिल्म ब्लैक पैंथर देने वाले अभिनेता चैडविक बॉसमैन का उनतीस अगस्त को कॉलन कैंसर के कारण निधन हो गया है और पूरे अफ्रीकन कंटिनेंट में इनको निधन के लेकर बहुत ज़्यादा दुख रोष प्रकट किया है। तो यहाँ पर राइट आंसर है हमारा colon cancer. Question number ten है हमारा, हाल में ही roll in roll out train सेवा कहाँ शुरू की गई है? तो रोल इन रोल आउट को सबसे पहले मैं आपको समझाता हूँ। यह वह ट्रेन है जिसमें किसी भी माल को चढ़ाने या उतारने का प्रॉब्लम नहीं होता है, अर्थात इसमें सीधे माल से भरे हुए ट्रक वैगन में चढ़ जाते हैं, खुले हुए वैगन होते हैं जिसमें माल से लदे ट्रक सीधा इस वैगन में प्रवेश कर जाते हैं और इसमें बयालीस ट्रक को एक साथ ले जाया जा सकता है। और जैसे ही अपनी डेस्टिनेशन पर ट्रेन पहुंचती है तो वह वाहन दोबारा ट्रेन से बाहर निकल जाते हैं। इस तरह से माल को लोडिंग अनलोडिंग बहुत ही आसानी होती है। और roll and roll out train की सुविधा शुरू की गई है बेंगलुरु में। और इसको किसने मंजूरी दी है, किसने हरी झंडी दिखाई है, तो वहाँ के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा ने और वहाँ पर रेल राज्य मंत्री सुरेश अंगड़ी भी मौजूद थे।
ये रहा क्वेश्चन नंबर इलेवन। हाल में ही इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी ने संस्कृत के प्राचीन विज्ञान को पढ़ाने के लिए नया पाठ्यक्रम पेश किया है। यह किस आईआईटी ने किया है? दिल्ली, कानपुर, इंदौर या कोई नहीं? तो यहाँ पर राइट आंसर है आईआईटी इंदौर ने। हाल में ही इंदौर से जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट, इंदौर कोरोना के लिए एक बहुत बड़े हॉटस्पॉट के लिए फेमस हो गया था। और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर हाल में ही राहत इंदौरी साहब का निधन हो गया, जो इंदौर के जाने माने बहुत बड़े शायर थे। और अगर यहाँ पर बात की जाए तो यह मध्य प्रदेश का बहुत बड़ा शहर है और इसे हाल में ही स्वच्छता सर्वेक्षण में प्रथम स्थान प्राप्त किया है। तो राइट आंसर है ऑप्शन सी इंदौर। आते हैं क्वेश्चन नंबर बारह पर। हाल में ही डीआरडीओ ने किसकी अध्यक्षता में प्रयोगशालाओं के चार्टर की समीक्षा की समिति गठित की है? तो डीआरडीओ के हाल में ही अध्यक्षता प्रयोगशालाओं में चार्टर की समिति के लिए हाल में ही डीआरडीओ के द्वारा, आइए मैं आपको सबसे पहले डिटेल में बता दूँ, DRDO defence research development organisation जिसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और इसके जो मंत्री हैं राजनाथ सिंह हैं और इसकी जो एजेंसी जिसको रिपोर्टिंग करती है वह है रक्षा मंत्रालय। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर है B Ramgopal Rao. Option number A यहाँ पर हमारा सही है। आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर तेरह। हाल में ही लोकसभा के सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो लोकसभा, जैसे कि वर्तमान में हम जानते हैं कि लोकसभा का जो सबसे बड़ा नेता होता है वह होता है हमारा प्रधानमंत्री, और लोकसभा के जो अध्यक्ष हैं वह हैं ओम प्रकाश बिरला। और अगर यहाँ पर बात की जाए ओम लोकसभा के बारे में, तो लोकसभा का जो निचला सदन होता है यह संसद का, और यहाँ पर हाल में उत्पल कुमार सिंह को लोकसभा सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर हमारा सही है। आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर। हाल में ही किस देश ने साउथ चाइना सी में विवादित पानी के कृत्रिम द्वीपों के निर्माण के लिए 24 चाइनीज कंपनी को ब्लैकलिस्ट कर दिया है? तो जैसे हम जानते हैं कि चाइना लगातार साउथ चाइना सी में अपना दबदबा बढ़ाता जा रहा है और वहाँ पर कृत्रिम द्वीपों का निर्माण कर रहा है। उसने इतनी भारी मात्रा में मिट्टी समुद्र में डाल दी है कि कृत्रिम द्वीप बना दिए हैं। तो यहाँ पर इसके लिए यहाँ पर चाइना और यूएसए अर्थात अमेरिका में विवाद की स्थिति पैदा हो गई है और यूएसए ने चाइनीज 24 चाइनीज कंपनी को ब्लैकलिस्ट कर दिया है और वहाँ के शेयर मार्केट से इसे डीलिस्ट कर दिया है। तो राइट आंसर है यहाँ हमारा ऑप्शन नंबर बी अमेरिका। यह रहा हमारा आज का क्वेश्चन नंबर पंद्रह। हाल में ही मुस्तफ़ा अदीब किस देश के नए प्रधानमंत्री नामित हुए हैं? तो डियर एस्पायरेंट, हमें पता है कि हाल में ही लेबनान के प्रधानमंत्री ने यहाँ पर इस्तीफा दे दिया था और यह इस्तीफा यह भी पता है कि यह किस कारण से दे दिया था। हाल में ही लेबनान की राजधानी बेरूत में अमोनियम नाइट्रेट का एक बहुत भयानक विस्फोट हुआ था। यह विस्फोट इतना तेज था कि मानो परमाणु बम फटा हो जिसके कारण लेबनान के प्रधानमंत्री ने इस्तीफा दे दिया और वहां पर हाल में ही मुस्तफ़ा अदीब को नया प्रधानमंत्री नामित किया गया है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ हमारा सही है। ये रहा हमारा आज का क्वेश्चन नंबर 16। हाल में यूक्रेन ने अपने किस पड़ोसी देश के साथ संबंधों को खत्म कर दिया है? तो you Ukraine अभी हाल में ही अपने एक पड़ोसी देश बेलारूस से बहुत ज़्यादा परेशान है, वहाँ की स्थिति भारत और पाकिस्तान जैसी हो रखी है, तो इसलिए हाल में यूक्रेन ने अपने पड़ोसी देश बेलारूस के साथ अपने सभी संबंधों को ख़त्म कर दिया है। तो यह था हमारा आज का करंट अफेयर का वीडियो। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो अपने दोस्तों तक शेयर करिए और हमारे लकी विजेता बनने के लिए बहुत ही आसान से प्रश्न जो आपसे पूछे गए हैं, जो पिछले कल के वीडियो के हैं, तो उनका राइट आंसर आप कमेंट सेक्शन में दे दीजिए। और इस वीडियो की खासियत है कि जितने लोग यहाँ पर राइट आंसर देंगे मैं सबको यहाँ पर लकी विनर बनाऊंगा। तो राइट जल्दी से इसका कमेंट सेक्शन में राइट आंसर दे दीजिए।